अयोध्य जनपत के थाना कोटवाली नगर छेत्र के राजकी एंटर कॉलिज में संधीक्त परिस्थितियों में शव मिलने से हड़कम्प मच गया स्थाने लोगों की सूचना पर पहुची पुलिस ने शव का पंच नामा कर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया मिले जानकारी के अनुसार 25 दिसंबर की सुभे राजकी एंटर कॉलिज परिसर में मौर्निंग वॉक करने आई लोगों ने शव देखा और पुलिस को सूचना दी मौके पर पहुची पुलिस वे डोग स्क्वाइड टीम ने चान भीन शुरू कर दी सियो सीटी अर्विन चोरसिया ने बताये की सूचना मिली है की परिसर में एक युवक का शव मिला है जिसे कुट्ते नोच रहे है उन्होंने बताये की पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है फिलहाल मामले की जाज की जा रही है रिपोर्ट आने के बाद जो भी तथिय सामने आएगा उसी के आधार पर आगे की कार्यवाही की जाएगी आज सुबह GIC ग्राउंड में मौर्निंग वार्क कर रहे लोगों को एक बेक्ति के लेटे होने की सूचना मिली उन्होंने ततकाल पुलिस को सूचना दिया पुलिस मौके पर पहुँच कर बेक्ति के पास देखा तो वहाँ पर एक शव पड़ा हुआ था शव को कबजे में ले करके पुलिस पुस्ट मार्टम हेत मोर्चरी में भेज दी है और साथ में शव के बगल में एक मोटर साइकल मिली जो मोटर साइकल यूपी 42 नंबर की थी जिसको ट्रेस करने पर पता चला कि ये थाना केंट छेत्र के अंतरगत मिर्जापुर गाउं के निवासी किसी अखलेस की है उसके बारे में सूचना एकठा की जा रही है पुलिस जैसे भी होगा जांच में लगी है आगे जो भी जानकारी मिलेगी आप लोगों को आउगत कराए जाएगा